तो नमस्कार दोस्तों rrb ntpc का जो एडमिट कार्ड है वो कब निकलेगा, सब कुछ आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा और कब से आपकी परीक्षाएं स्टार्ट होंगी सब कुछ आप इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको कुछ अच्छी सी न्यूज़ देखने को मिलेगी और वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। तो वीडियो को पूरा देखना और वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक करना और मित्रों के साथ जरूर शेयर करना, क्योंकि आपके मित्रों की भी ज़िंदगी का सवाल है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि rrb ntpc exam date 2020 viral हुई नई रेलवे एनटीपीसी भर्ती परीक्षा की तिथि पर सरकार ने कही यह बात। आपको बता दें कि ट्वीट करके बताया गया है कि rrb ntpc भर्ती परीक्षा 28 जुलाई 2020 से शुरू होने जा रही है। सरकार ने यह भी वायरल हुई इस खबर पर मोहर लगा दी है कि रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी ने पहले घोषणा की थी कि 15 दिसंबर से एनटीपीसी भर्ती परीक्षा शुरू होगी, लेकिन बोर्ड ने सबसे पहले मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी के पदों की भर्ती परीक्षा कराने का फैसला लिया। भारत सरकार के प्रेस सूचना कार्यालय ने इस खबर को बिल्कुल सही करार दिया है। आपको बता दें कि जिसमें कहा गया है कि rrb ntpc भर्ती परीक्षा का नया शेड्यूल जारी किया गया है। अब यह परीक्षा 28 जुलाई से मार्च 2021 तक होगी। ठीक है, सरकार की fact check organisation PIB fact check ने रेलवे भर्ती की परीक्षा की तैयारी कर रहे लाखों युवाओं के बीच वायरल हुई इस खबर को सही ठहराते हुए ट्वीट किया है कि रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी ने मीडिया के साथ बातचीत कर एनटीपीसी 2020 परीक्षा के नए शेड्यूल की घोषणा की है। rrb ntpc भर्ती परीक्षा 28 दिसंबर 2020 से मार्च 2021 तक चलेगी। आप इस ट्वीट के साथ अटैच फोटो में भर्ती परीक्षा का शेड्यूल है जिस पर सच की मोहर लगाई गई है। Railway recruitment board RRB has indeed announced a fresh schedule for NTPC 2020 examination in a media. RRB NTPC recruitment exam will be held from December 28 2020 March 2021 तक ये चलेगी। और आप देखिए दोस्तों, पूरा नोटिस देख सकते हैं, मोहर लग चुकी है, ट्रू है ना। आपको बता दें कि पिछले साल रेलवे ने NTPC isolated minister and category व ग्रुप डी की बम्पर भर्ती निकाली थी। नए शेड्यूल के मुताबिक सबसे पहले आइसोलेटेड व मिनिस्ट्रियल श्रेणी की परीक्षाएं होंगी, उसके बाद non technical popular category NTPC और ग्रुप डी लेवल की परीक्षा पदों पर की जाएगी। ठीक है, तो आइसोलेटेड कैटेगरी परीक्षा 15 दिसंबर से और एनटीपीसी परीक्षा 28 दिसंबर से और आरआरसी ग्रुप डी की परीक्षा अप्रैल 2021 में होगी। तो दोस्तों ये थी खबर। और यादव ने कहा है कि जिन लोगों को कोरोना काल के पहले विभिन्न पदों के लिए चयनित किया गया है उनके प्रशिक्षण का काम भी शीघ्र शुरू हो जाएगा और कोरोना काल के चलते उनको ट्रेनिंग नहीं दी जा सकी, अब अगस्त 2021 तक पूरी कर ली जाएगी। दोस्तों ये थी बहुत बड़ी खबर जो आपको मैंने बताई। अगर खबर अच्छी लगी हो तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी latest news की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए।